जनरली जो 18 प्लस के होते हैं वो आसानी के साथ म्यूचुअल फंड में या स्टॉक मार्केट वगैरह में इन्वेस्टमेंट कर लेते हैं, लेकिन कई मरतबा जब बात आती है बच्चों के नाम से इन्वेस्टमेंट की तो बहुत सारे कन्फ्यूज़न वहाँ पर होते रहते हैं और होने वाली चीज़ भी है। सबसे पहले तो बात है कि क्या बच्चे के नाम से भी लोग इन्वेस्टमेंट करते हैं? तो जी हाँ, आज की डेट में बहुत ऐसे माता-पिता हैं जो अपने बच्चों के नाम से म्यूचुअल फंड वगैरह में इन्वेस्टमेंट करते हैं, क्योंकि वो अपने बच्चों को अच्छा भविष्य देना चाहते हैं। इस पे हम आगे बात करेंगे। तो आखिर कैसे minor म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकता है या minor के नाम से म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है, क्या डॉक्यूमेंटेशन होने चाहिए, क्या रूल रेगुलेशन फॉलो करने पड़ेंगे, इन सारे मुद्दों पे हम आज खुलकर बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह एक रिक्वेस्ट कि चैनल पे अगर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, शेयर कर दीजिए उन लोगों के पास जो लोग इस तरीके के वीडियो देखना पसंद करते हैं। देखिए, अगर आप एक माता-पिता हैं तो यकीनन आप चाहते होंगे और कभी ना कभी तो दिल में ख्याल आया होगा कि भाई अपने बच्चों के लिए भी इन्वेस्टमेंट कर दें। अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो अगर ख़ुद आप अपने ही लिए नहीं करते हैं या आपका ही ध्यान इस तरफ नहीं है तो शायद मुश्किल है कि ये ख्याल आया होगा, लेकिन अगर आया है तो सवाल होता है कि क्या हम बच्चे के नाम से म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं? तो इसका सीधा जवाब है जी हाँ, बिल्कुल आप कर सकते हैं। बच्चे के नाम से भी इन्वेस्टमेंट किया जा सकता है, लेकिन यहाँ पर थोड़ा सा रूल रेगुलेशन अलग देखने को मिल जाता है। वो अलग क्या है, मतलब बच्चे के नाम से, मतलब किसी एक बच्चे के नाम से आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप उनके नाम से कर सकते हैं, लेकिन उसको मैनेज आप खुद करेंगे, मतलब हैंडल उस इन्वेस्टमेंट को वो बच्चा नहीं करेगा। और जाहिर सी बात है 18 से अगर कम एज की है वो बच्चा तो वो मैनेज भी नहीं कर सकता है, और अगर वो मैनेज कर भी लेता है, अगर बहुत ज़्यादा होशियार है, बहुत ज़्यादा समझदारी है, जबकि ऐसा मुमकिन नहीं है, लेकिन कुछ देर के लिए मान लेता हूँ कि ठीक है अगर वो कर लेता है, लेकिन फिर भी रेगुलेशन के हिसाब से उसे मैनेज आपको ही करना पड़ेगा। एक और भी कंडीशन है कि अगर आप अपने बच्चों के नाम से इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं लेकिन आपको केवाईसी अपने नाम से पहले पूरे करने पड़ेंगे, केवाईसी के प्रोसेस कंप्लीट करने पड़ेंगे। केवाईसी के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, डॉक्यूमेंट वगैरह क्या क्या देने पड़ेंगे, आधार कार्ड, पैन कार्ड और सिग्नेचर और फोटो, ये चार चीज़ें आपको लग सकती हैं। सिग्नेचर और फोटो तो लगे या ना लगे, लेकिन आपके पास आधार कार्ड, पैन कार्ड होना बहुत ही ज़रूरी है, तब जाकर आप केवाईसी कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद केवाईसी कंप्लीट करने के बाद आपको और भी कुछ चीज़ों को ख्याल में रखना है। सबसे पहली बात ये कि आप जिस बच्चे के नाम से इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं म्यूचुअल फंड में, उस बच्चे के साथ आपका क्या रिलेशन है, क्या संबंध है, इसका सबूत आपको देना होगा। दूसरी बात, अगर आप माता-पिता हैं तो आपको ये सबूत पेश करना पड़ेगा कि हाँ हम माता-पिता हैं बच्चे का, या और फादर और मदर और सन का रिलेशन है, इस तरह आपको सबूत देना पड़ेगा। अगर आप इन दोनों में से कुछ नहीं है तो एक और भी आता है जिसे लीगल गार्जियन अगर कोई हो, जिसे अभिभावक कहते हैं, तो अगर आप बच्चे का अभिभावक है तो कोर्ट के ज़रिए दिया गया जो लेटर होता है उस लेटर को आपको सबूत के तौर पे देना है और ये साबित करना है कि हाँ हम बच्चे का लीगल गार्जियन हैं, तब जाकर आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं आप अपने minor चाइल्ड के नाम से। देखिए अब अगर मैं इन्वेस्टमेंट के तरीके की बात करूं तो इन्वेस्टमेंट जनरली जिस तरीके से मेजर वगैरह के अकाउंट से पैसे कटकर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट होते हैं, सेम वही तरीका रहेगा, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक बात और भी ध्यान में रखने वाली ये है कि आप अगर ये चाहे कि मेरे अकाउंट से पैसे कट जाए और मेरे minor चाइल्ड के नाम से जो म्यूचुअल फंड है उसमें जाकर इन्वेस्टमेंट हो जाए, तो ऐसा नहीं होगा। जिस अकाउंट से पैसे कटेगा वो अकाउंट minor चाइल्ड के ही नाम से होना चाहिए, समझ रहे कि नहीं। अब यहाँ पर ज्वाइंट अकाउंट भी नहीं चलने वाले हैं। ज्वाइंट अकाउंट का मतलब ये है, मान लीजिए आपके दो बच्चे हैं, आपने दोनों के नाम से म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करना शुरू करने के बारे में सोच रहे हैं, करना चाह रहे हैं, तो अब ये सोचेंगे कि दोनों के नाम से ज्वाइंट अकाउंट खुलवा दूं तो वहाँ पर से दोनों के पैसे और दोनों के म्यूचुअल फंड में जाकर इन्वेस्टमेंट हो जाएंगे, तो ऐसा भी नहीं होने वाले हैं। मतलब सेपरेट अकाउंट, हर बच्चे का अलग-अलग अकाउंट होना चाहिए और उनके ही नाम से अकाउंट होना चाहिए। उनके लीगल गार्जियन के अकाउंट से नहीं कटने वाला है पैसा और उनके माता-पिता के भी अकाउंट से पैसे कटकर इन्वेस्टमेंट नहीं होने वाला है। उनका पर्सनल उनके नाम का एक सेपरेट अकाउंट होना चाहिए। प्लस एक अकाउंट से आप दो बच्चों के लिए म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट नहीं कर सकते हैं। जैसे ज्वाइंट खाता वगैरह खुलवा कर हो तो ऐसा भी आप नहीं कर सकते हैं। अब यहाँ पर एक बात और भी आती है कि आप हो या कोई भी माता-पिता हो जो अपने minor चाइल्ड के नाम से म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हो, तो आखिर भाई मैं पूछना चाह रहा हूँ कि इसका फ़ायदा क्या है, क्योंकि इस दुनिया में हर काम फ़ायदे के ऊपर टिका हुआ है, मतलब कुछ ना कुछ फ़ायदा होना चाहिए। तो इसका फ़ायदा क्या है? तो देखिए इसका सबसे पहला फ़ायदा ये है कि आप अपने बच्चे के लिए चाहे जिस भी उद्देश्य और जिस भी मकसद से, चाहे वो पढ़ाई लिखाई के हो, अच्छे शिक्षा के लिए हो, उनकी शादी विवाह के लिए हो, या अच्छे मतलब वेल्थ क्रिएशन के लिए हो, मतलब उनके फ्यूचर के लिए जिस मकसद से भी आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, तो गोया के एक तरह से ये बात हो गई कि आप अपने बच्चे को एक उज्जवल भविष्य देना चाहते हैं, एक ब्राइट फ्यूचर प्रदान करना चाह रहे हैं। तो ये एक बहुत बड़ी बात होती है और हर माता-पिता का हक बनता है कि उनके लिए आप कुछ अच्छा सोचें, मतलब अपने बच्चों के लिए कुछ अच्छा करके दें, कुछ अच्छा सोच कर दें, ताकि उन्हें आने वाला टाइम में परेशानी ना हो सके। इसका दूसरा फ़ायदा ये है कि अगर वो 18 से अगर कम उम्र का है आपका बच्चा, अभी चाइल्ड है, minor है, और आप उनके नाम से अगर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो एक न एक दिन वो बच्चा 18 प्लस भी होगा और वो 20 का भी होगा, 25 का भी होगा, 18 प्लस कितना का भी हो सकता है, समझ रहे हैं कि नहीं। और जब उसे पता चलेगा कि भाई मेरे माँ बाप ने, मेरे माता पिता ने मेरे नाम से इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ है, तो इससे दो फायदा होने वाला है।
पहला तो ये कि आपके प्रति उनके दिलों में बहुत ज़्यादा मोहब्बत होगी, और दूसरी बात ये कि बच्चे जो होते हैं ना, उनको आप एक तरह से ये माइंड सेट कर रहे हैं कि हाँ इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, अपने पैसों को अच्छी जगह पे लगाना चाहिए। अब इसके कुछ नुकसान भी हैं, क्योंकि हर चीज़ों के नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों पहलू होते हैं, तो हमें दोनों पहलू को ही देखना चाहिए। अब ये हमने अभी तक फ़ायदे की बात की है, अब ज़रा नुकसान की भी बात कर लेते हैं। देखिए, सबसे पहला नुकसान तो ये है कि भाई जब भी वो बच्चा अभी minor है, जब भी वो बच्चा 18 प्लस हो जाता है, 18 साल का हो जाता है, तो उसकी केवाईसी आपको करवानी होगी। उसके बाद अकाउंट के पूरे एक्सेस मतलब बच्चे के हाथ में चला जाएगा, आपके पास कुछ नहीं रह जाएगा। ये सबसे पहला नुकसान है। दूसरा नुकसान ये है कि अगर वो 18 प्लस हो जाता है और जब सारे एक्सेस उसके पास चले जाएंगे तो इतनी कम उम्र में, मानकर चलिए बच्चा है 16 साल का है, 17 साल का है, 18 का हुआ, तो अब लाखों रुपया जिस फंड में आपने इन्वेस्टमेंट करके रखा हुआ है उसका पूरा एक्सेस इतनी कम उम्र में अगर एक बच्चे के पास जा रहा है, चाहे वो लड़का हो या लड़की, तो मेरे ख्याल से ये सेफ नहीं है। अब आप क्या सोचते हैं इसके बारे में, आप हमें comment सेक्शन में comment करके ज़रूर बता सकते हैं। अगर हम बात करें टैक्सेशन की, तो देखिए टैक्स सेम रहेगा, जिस तरीके से minor को लगता है उसी तरीके से, सॉरी, जिस तरीके से मेजर को लगता है उसी तरीके से minor के भी इन्वेस्टमेंट पे टैक्स लगेगा जिस तरीके से लगता है। आमतौर से म्यूचुअल फंड में दो तरीके से टैक्स लगता है, शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन और लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन, तो ये दोनों टैक्स लगने वाले हैं। यहाँ पर फ़ायदे की अगर मैं बात करूँ तो एक फ़ायदे ये भी हो जाता है कि बच्चे को भी समझ में आता है कि हाँ हमें टैक्स देना चाहिए, और टैक्स हमारे कंट्री में देना एक जिम्मेदारी है, बल्कि हर कंट्री में एक जिम्मेदार नागरिक का काम होता है कि भाई वो अपने इनकम टैक्स को पूरी तरह से मतलब क्लियर करके रखे। एक बात और भी मैं बताना चाहूँगा जो मैं भूल गया था, जब आप बच्चों की केवाईसी करवाएंगे ना तो वहाँ पर उसका जन्म प्रमाण पत्र भी चाहिए, उसके बाद आधार कार्ड भी चाहिए, पैन कार्ड भी चाहिए। अगर वो 18 प्लस का हो जाता है और केवाईसी करेंगे तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स उनके लिए ज़रूरी हो जाएगा। तो फाइनली आज की इस वीडियो से आपको समझ में आ गया होगा कि कैसे आप अपने minor चाइल्ड के नाम से म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, उसके प्रोसेस क्या है, कैसे आप केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं, डॉक्यूमेंटेशन क्या रहेंगे, ये सारी चीज़ें आपको मालूम हो गई है। फ़ायदे और नुकसान के बारे में भी हमने बात कर लिया है। तो उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, क्योंकि बड़ी मेहनतों के बाद मैं आपके लिए अच्छे कंटेंट लेकर आता हूं। एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। हो सके तो इंटरेस्टिंग कंटेंट के लिए चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं फिर मिलता हूं किसी नेक्स्ट एंड इंटरेस्टिंग वीडियो में। जब तक के लिए all the best, thank you, thank you for watching.